नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है। मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों आज हम thecoldwarera CBSE Class 12 world politics का जो चैप्टर 1 है उसका पार्ट 4 रिव्यू करेंगे। ऑलरेडी 3 पार्ट रिलीज हो चुके हैं, जाकर आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, उसको एंजॉय कर सकते हैं। किसी भी तरह का डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोगों को रिव्यू करना है the challenge of the challenge to bipolarity से। देखिए, जैसा कि आप लोगों को पता है, जब सेकंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ, कोल्ड वॉर स्टार्ट हुआ और पूरा का पूरा वर्ल्ड दो ब्लॉक में बट गया। ठीक है, एक आपका वेस्टर्न अलायंस बना जो कि अमेरिका ने बनाया वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के साथ मिलकर, दूसरा बना ईस्टर्न अलायंस जो कि सोवियत यूनियन ने बनाया ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के साथ मिलकर। ठीक है, And it was in this context that non-alignment offered the newly decolonized countries of Asia, Africa and Latin America a third option not to join either alliance. लेकिन देखिए, एक तीसरा भी ग्रुप बना। देखिए, पूरा का पूरा वर्ल्ड सिर्फ यूरोप से तो है नहीं, वर्ल्ड में एशिया भी है, लैटिन अमेरिका भी है, साउथ अमेरिका भी है। तो एक नया ग्रुप बना और जिस ग्रुप को बनाने के पीछे का सिर्फ एक ऑब्जेक्टिव था कि उन ग्रुप में जो कंट्रीज आएंगी ना वो अमेरिका के साथ होंगी ना वो सोवियत यूनियन के साथ होंगी, वो न्यूट्रल रहेंगे। ठीक है, तो कई सारी ऐसी डीकोलोनाइज कंट्री थी उस दौर में जो अंग्रेज़ों के चुंगल से आज़ाद हुए, और भी कई सारे मुल्क थे जो, अ, कह सकते हैं आपकी नए नए आज़ाद हुए थे। लैटिन अमेरिका में, एशिया में, एशिया में हिंदुस्तान था, चीन था, बहुत सारे मुल्क थे। ठीक है, तो उनके लिए आपका एक अलग तरह का ग्रुप बना जिसका नाम था नैम। नैम मतलब नॉन अलाइन मोशन। देखिए, तीन लोगों की दोस्ती, तीन वर्ल्ड लीडर्स की दोस्ती ने ही इस नैम को जन्म दिया। वो तीन लोग कौन थे? युगोस्लाविया के जोसिप ब्रोज टीटो, हिंदुस्तान के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और इजिप्ट के लीडर गामा अब्दुल नासिर। ये तीनों नाम याद रखिएगा, कोई भी एक नाम ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। उस फॉर एग्जांपल इस क्वेश्चन को कई तरीके से पूछा जा सकता है। लीडर का नाम दे देगा और कहेगा कि बताइए कि ये किस कंट्री से बिलोंग करते थे, या तो तीन ऑप्शन दे देगा, चौथा ऑप्शन गलत दे देगा, बता दीजिए इनमें से कौन ऐसा है जो कि नैम का फाउंडर मेंबर नहीं है। तो ये आपको बताना होगा। तो ये तीन नाम याद रखिएगा। तो इन तीनों लीडरों ने मिलकर नैम की स्थापना की। ये 1956 में मिले एंड पीछे से इनको दो मुल्क के लीडर्स ने और सपोर्ट किया, इंडोनेशिया के सुकार्नो ने और घाना के क्वामे रूमा ने।
एंड इन पांच लीडर्स ने मिलकर नैम को जन्म दिया। फाइव फाउंडर्स कहलाते हैं नैम के। 1961 बेलग्रेड, जो कि सर्बिया की राजधानी है, वहां पर इनकी पहली समिट हुई। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन वन मार्क्स के ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि नैम का पहला समिट कहां पर हुआ था, तो नैम का पहला समिट हुआ था बेलग्रेड में, जो कि सर्बिया की कैपिटल है, 1961 में। और इनके मिलने के पीछे का, ये बनने के पीछे का सिर्फ तीन फैक्टर है। पहला, cooperation among these five countries. दूसरा, growing cold war tensions and its widening arenas, क्योंकि वर्ल्ड वॉर बढ़ता जा, Cold War बढ़ता जा रहा था और टेंशन बढ़ती चली जा रही थी कि कहीं ये दोनों मुल्क आपस में न्यूक्लियर वॉर ना कर लें। And the dramatic entry of many new decolonized African countries into the international arena. By ninety, by 1960 there were 16 new African members in the UN. और जैसा कि मैंने बताया कि 1960 तक कई सारे मुल्क वर्ल्ड के नक्शे में आ गए थे। यूएन में करीब करीब 1960 तक 16 नए अफ्रीकन नेशन वर्ल्ड मैप में आ चुके थे, यूएन की लिस्ट में आ चुके थे। तो नैम इसीलिए 1961 में मिला कि कोशिश करो कि अभी जितनी भी डीकोलोनाइज कंट्री हैं, ना वो अमेरिका के हिस्से में जाए, ना वो सोवियत यूनियन के हिस्से में जाए, वो नैम के हिस्से में आए। क्योंकि अगर अलायंस में कंट्रीज बढ़ती जाएंगी तो ये पूरा का पूरा वर्ल्ड बाइपोलर में कन्वर्ट हो जाएगा, हमको भी फिर लगे हाथ वहीं पर जाना पड़ेगा। और पहला समिट जो कि 1961 के बेलग्रेड में हुआ, उसको 25 मुल्कों ने अटेंड किया। एंड फिर धीरे धीरे वक्त आगे बढ़ा, नैम की मेंबरशिप बढ़ने लगी। एंड जो लेटेस्ट मीटिंग जिसको 18वां समिट कहते हैं, वो अजेरबाईजान में हुआ 2019 में। एंड इसमें करीब करीब 120 मुल्कों ने पार्टिसिपेट किया एज अ मेंबर के तौर पर, और 17 मुल्कों ने पार्टिसिपेट किया एज अ ऑब्जर्वर के तौर पर। And as a non-alignment grew into a popular international movement, countries of various different political system and interests joined it. जैसे जैसे नॉन अलाइनमेंट आगे बढ़ा, वैसे वैसे कई मुल्कों के पॉलिटिक्स ने इनमें इंटरेस्ट लिया और इनको ज्वाइन किया। This made the movement less homogeneous, homogeneous and also made it more difficult to define in very neat and precise term. देखिए, लेकिन फिर भी मतलब ये पूरा का पूरा जो नैम था, ये जो मूवमेंट था नॉन अलाइन, ये होमोजीनियस नहीं था, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इसको डिफाइन करना बिल्कुल नीट एंड प्रिसाइज टर्म में, ये तब भी पॉसिबल नहीं था कि ये नैम बनाया क्यों गया, इसका मेन फोकस क्या है। जैसे से पूछा है ना कि, अ, what did it really stand for.
तो देखिए, नैम क्या नहीं था ये बता, बताना आसान था उस दौर में, नैम क्या था ये बताना आसान नहीं था। नैम क्या था? जितने भी मुल्क अलायंस के मेंबर नहीं हैं वो नैम के मेंबर हैं, वो नैम के नॉन अलाइन है, ठीक है। The policy of staying away from alliance should not be considered isol-, isolationism और न्यूट्रलिटी। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया, नैम का मतलब है नॉन अलाइन मूवमेंट, मतलब ना अमेरिका के साथ जाएँगे ना सोवियत यूनियन के साथ जाएँगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर ये इनकी पॉलिसी थी कि ना हम अमेरिका के साथ अलायंस में जाएँगे ना ही हम, अ, सोवियत यूनियन के साथ अलायंस में जाएँगे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये आइसोलेट है या न्यूट्रल है। इसका ये कतई मतलब नहीं है कि नैम आइसोलेट था या न्यूट्रल था। Non alignment is not isolationism, since isolationism means remaining aloof from world affairs. क्योंकि देखिए आइसोल-, आइसोलेशनिज्म का मतलब क्या होता है कि वर्ल्ड अफेयर से आपको कोई दे लेना देना ना हो। अगर कोई मुल्क ये कहती है कि वो आइसोलेट गए तो इसका मतलब ये है, या कोई मूवमेंट ये कहता है कि वो आइसोलेट है, या अगर कोई ग्रुप ये कहता है कि वो आइसोलेट है, तो इसका मतलब ये है कि वर्ल्ड में क्या हो रहा गया, क्या नहीं हो रहा गया, अमेरिका क्या कर रहा गया, सोवियत क्या कर रहा गया, इससे उस मुल्क को कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तो नैम किसी भी तरह के आइसोलेशनिज्म की पॉलिसी को या न्यूट्रलिटी की पॉलिसी को फॉलो नहीं कर रहा था। Isolationism sum up the foreign policy of the US from the American War of Independence in 1787 up to the beginning of First World War. अगर कोई मुल्क आइसोलेशनिज्म की पॉलिसी लेकर चला तो वो अमेरिका था जिसने 1787 में अपने इंडिपेंडेंस का वॉर लड़ा और तब से लेकर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तक अमेरिका आपका आइसोलेट मुल्क के तौर पर रहा। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में अमेरिका ने पार्टिसिपेट किया, वो भी ब्रिटेन की गलती से, सॉरी ब्रिटेन कह रहा हूं, अ, जर्मनी की गलती से। In comparison, the non-aligned countries, including India, play an active role in mediating between the two rival alliances in the cause of peace and stability. ठीक है, बाकी सारे नैम कंट्रीज की तरह अमेरिका ने भी एक बहुत ही एक्टिव रोल, सॉरी इंडिया ने भी एक बहुत ही एक्टिव रोल प्ले किया था कि इन दोनों मुल्कों के बीच में शांति बनी रहे। एज अ मीडिएटर के तौर पर अमेरिका, इंडिया ने बहुत बढ़ चढ़ कर काम किया था। Their strength was based on their unity and their resolve to remain non-aligned despite the attempt by the two superpowers to bring them into their alliance. देखिए, अमेरिका और सोवियत चाहते थे कि जो नॉन अलाइन कंट्रीज गए वो भी आपका उनके साथ वो ले, लेकिन नॉन अलाइन जो मूवमेंट था उसकी स्ट्रेंथ इसी बात में थी कि डिस्पाइट ऑफ ऑल फैक्ट इनमें से कोई भी कंट्री ना अमेरिका के साथ जाए ना सोवियत के साथ जाए।
और एक बात और याद रखिएगा, जैसा कि मैंने बताया कि नॉन अलाइनमेंट का मतलब आइसोलेशनिज्म नहीं था और नॉन अलाइनमेंट का मतलब न्यूट्रलिटी भी नहीं था। Neutrality refers policy principally, uh, to a policy of staying out of war. Neutrality का मतलब क्या होता है कि मान लीजिए कोई वॉर हो रहा है तो ना आप एक मुल्क के साथ हो ना आप दूसरे मुल्क के साथ हो, आप आउट ऑफ वॉर हो। States practicing neutrality are not required to help end a war. अगर कोई मुल्क ये सोचता है, क्या उस दौर में सोचता था कि हम न्यूट्रल रहेंगे तो वॉर एंड हो जाएगा, ऐसा नहीं था। They do not get involved in war and do not take any position on the appropriateness or morality of war. Non-aligned states, including India, were actually involved in war for various reasons. In they also worked to prevent war between the outers and try to end war that had broken out. देखिए, वॉर को अगर ख़त्म करना है या वॉर को मीडिएट करवाना है तब भी आपको वॉर में कूदना पड़ेगा, और ये चीज़ इंडिया जानती थी। इसीलिए इंडिया ने जब कोरिया का, मैंने आपको, अ, प्रीवियस वीडियो में, वीडियो में बताया था कि जब कोरिया को लेकर, कोरियन पेनिनसुला को लेकर लड़ाई हुई थी, तब इंडिया मेडिएट की, मेडिटेट की थी between, uh, America and Soviet Union. क्योंकि वॉर, जैसे मान लीजिए दो लोगों के बीच में वॉर हो रहा है, तो क्या आप दूर से खड़े होकर वॉर रुकवा लोगे? नहीं रुकवा पाओगे, आपको बीच में जाना पड़ेगा। तो न्यूट्रलिटी एंड आइसोलेशनिज्म, ये दोनों का दोनों इंडी-, अ, नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी नहीं थी। अब मैं आप लोगों को बताता हूं न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर के बारे में। देखिए, जितनी भी नॉन अलाइन कंट्री थी वो सिर्फ और सिर्फ एक मेडिएटर का काम करती थी ड्यूरिंग कोल्ड वॉर। लेकिन जी, ये जो नॉन अलाइन कंट्रीज थी इनको खुद का भविष्य भी देखना था, इनके सामने कई सारे चैलेंजेस थे, ये अभी-अभी आज़ाद हुए थे, इनके मुल्कों में गरीबी थी, पावर्टी, पावर्टी, उसके अलावा फेमाइन, ये सब बहुत कॉमन था, अनएम्प्लॉयमेंट। तो जितनी भी नॉन अलाइन कंट्री थी इनमें से मैक्सिमम कंट्री आपकी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज में से आती थी, जहां पर डेवलपमेंट जीरो था, ठीक है। And was to be more developed economically to lift their people out of poverty. और इनको अपने मुल्क के बारे में सोचना था, अपने मुल्क में डेवलपमेंट लाना था ताकि ये अपने देश के लोगों को गरीबी से बाहर निकाल सकें। Economic development was also vital for the independence of the new countries. नया नया आज़ाद हुए थे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट जरूरी था। Without sustain development a country could not be truly free. Sustainable development के बिना कोई कंट्री आज़ाद हो ही नहीं सकती, फ्रीली मूव कर ही नहीं सकती। It would remain dependent on the richer country including the colonial power from which political freedom had been achieved. जितनी भी आपकी नई नई आज़ाद कंट्री हुई थी वो जिस मुल्कों से आज़ाद हुए थे, जो जैसे कि ब्रिटेन वगैरह, उनके ऊपर अभी भी डिपेंडेंट थे, क्योंकि इनके पास पैसा नहीं था, भले इनको आज़ादी मिल गई थी। तो ये सुपर पावर के ऊपर डिपेंडेंट थे अपना देश चलाने के लिए। इसीलिए एक नया आइडिया आता है न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर का। United Nation Conference on Trade and Development ने एक रिपोर्ट निकाली 1972 में, जिसका टाइटल था towards a new trade policy for development. और इस रिपोर्ट ने वर्ल्ड लेवल पे जो ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम था उसमें कुछ रिफॉर्म्स करने के बारे में रिकमेंडेशन दिया। पहला, जितनी भी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनको उनके नेचुरल रिसोर्सेज पर कंट्रोल दिया जाए, और ये जितनी भी आपकी वेस्टर्न डेवलप्ड कंट्रीज हैं उन उनको दूर हटाया जाए ताकि वो उनके रिसोर्सेज को कंट्रोल ना करे। जितनी भी लीस्ट डेवलप कंट्री है वो अपने रिसोर्सेज को कंट्रोल करें। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि क्यों ये अमेरिका और सोवियत यूनियन छोटी-छोटी कंट्रीज़ को अलायंस में लेती थी, ताकि वो उनके रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर सकें। दूसरा, obtain access to Western market so that the LDC could sell their product and therefore make trade more beneficial for the poorer countries. And दूसरी चीज़, जितनी भी आपकी वेस्टर्न डेवलप्ड कंट्रीज गए उनके मार्केट के दरवाजे एलडीसीज के लिए खोल दिए जाएं, ताकि ये जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं ये अपने प्रोडक्ट को वेस्टर्न मार्केट में बेचें, पैसे कमाएं, अपने देश को अपलिफ्ट करें पॉवर्टी से। और जितनी भी वेस्टर्न कंट्रीज हैं जिनके पास बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी है, वो अपनी टेक्नोलॉजी को कम दामों में, उनकी कीमत कम कर कर एलडीसीज को बेचें। एंड एलडीसी को जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनको इंटरनेशनल इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन में और बड़ा रोल प्रोवाइड किया जाए, लाइक वर्ल्ड बैंक में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में। हम्म। और एक बात याद रखिएगा, ये कुछ रिफॉर्म्स थे जो कि न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर ने रिकमेंड किए थे, सॉरी यूएनसीटीएडी के उसमें रिकमेंड किया गया था। देखिए, ये जो नॉन अलाइनमेंट था मूवमेंट, उसमें भी इकोनॉमिक इशू एक बहुत बड़ा मुद्दा था। 1961 में जब पहला समिट हुआ था बेलग्रेड में, सर्बिया की राजधानी में, जहां 25 मेंबर स्टेट मिले थे, सबसे बड़ा कंसर्न था इकोनॉमिक इश्यूज का। ठीक है, At the first summit in Belgrade economic issues had not been very important. Sorry, 1961 का जो बेलग्रेड का समिट था, वहां पर उस पर्टिकुलर समिट में इकोनॉमिक इशू एक बहुत बड़ा मुद्दा नहीं था। लेकिन बाय द मिड 1970s, लेकिन 1970 के मिड में आते आते ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा बन गया, क्योंकि सबको समझ में आ गया, अबे वो दोनों लड़ रहे हैं, तुम कंगाल हो रहे हो। As a result NAM become an economic pressure group. इसीलिए समय आते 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 नैम जो कि आपका मीडिएटर के तौर पर काम करना चाहता था, वो क्या बन गया, वो एक इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप बन गया।
By the late 1980s, however, the new international economic order initiative had faded, mainly because of the stiff opposition from the developed country who acted as a united group while the non-aligned countries struggled to maintain their unity in the face of this opposition. लेकिन आपको पता है न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर 1980s आते आते फेड हो गया, क्योंकि जितनी भी आपकी डेवलप्ड कंट्रीज थी वो सब एक हो गई। अभी तक ये जो लड़ रहे थे, जैसे ही इनको रिफॉर्म्स के बारे में सजेस्ट किया गया, ये सब एक साथ हो गए कि नहीं नहीं भैया, हम ये सब नहीं करने वाले, हम ये सब नहीं करने वाले हैं। ठीक है, तो उम्मीद है ये जो Part 4 हम लोगों ने रिव्यू किया ये आप लोगों के समझ में आया होगा। किसी भी तरह का डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिखकर सबमिट कीजिए। Wish you all a very good luck and Guru Ghantal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। एंड मैं आप लोगों को एक बात और बता देना चाहता हूं, कल मैं इसका आखिरी पार्ट रिव्यू करूंगा।